आज का ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है उन यूजर्स के लिए जो कि अपने डिवाइस के अंदर Custom ROM install करना चाहते हैं, उनके पास Pc वगैरह नहीं है और कई सारे ऐसे डिवाइस आते हैं जिनके अंदर प्रॉपर रिकवरी भी अवेलेबल नहीं रहता, ऑफिशियल हो या अनऑफिशियल हो या मोड वाला हो। तो दिक्कत आती है, सिर्फ एक ही रास्ता बचता है, वो है Pc से फ्लैश करने का। बट मैं आपको बताऊंगा कि आप कैसे किसी भी डिवाइस के अंदर Without pc का यूज किए हुए Custom ROM कैसे डाल सकते हो। ये वीडियो मैं भी इन फ्यूचर बाकी अदर वीडियो का डिस्क्रिप्शन में दूंगा एज अ फ्लैशिंग गाइड, तो इसलिए प्रॉपर देख लेना, सीख लेना, समझ लेना ताकि आपको कोई दिक्कत ना आए। इसके लिए आपको दो फ़ोन की जरूरत पड़ेगी, एक तो जिसके अंदर आपको कस्टम रिकवरी और साथ ही साथ रोम डालना है, दूसरा किसी भी एंड्रॉयड वर्जन का हो, कोई सा भी कंपनी का हो वो, जिसे हम एज अ Pc यूज करेंगे ताकि इसके हेल्प से हम इस फ़ोन के अंदर कोई भी किसी भी टाइप का Custom ROM डाल सके विदाउट किसी रिकवरी के। अगर आपके डिवाइस के लिए ऑफिशियल रिकवरी सपोर्ट अवेलेबल है तो बेटर है, नहीं है तो भी कोई फर्क नहीं पड़ता, प्रोसेस सेम होने वाला है। और हाँ, अपने फ़ोन को चार्ज कर लेना जिसके अंदर ये सारे काम करने वाले हो, और साथ साथ अपने डेटा का बैकअप और बूट लोडर अनलॉक होना कंपलसरी है, ठीक है। बाकी दूसरा फ़ोन रूट हो नहीं हो, क्या है क्या नहीं, इससे फ़र्क नहीं पड़ता, बस एक एंड्रॉयड वाला डिवाइस होना चाहिए जो कि प्रॉपर वर्किंग कंडीशन में होगा। तो चलिए आज के वीडियो को शुरू करते हुए, अच्छा लगता है तो लाइक कर देना और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब। पे एज अ Pc के रूप में यूज करने के लिए मैं यहाँ पे वन प्लस का डिवाइस ले रखा हूँ, आप किसी भी डिवाइस को ले लेना, लेकिन सबसे पहले एक काम करना होगा इस डिवाइस के अंदर, वो है इसका डेवलपर सेटिंग ऑन करना। तो सिंपल आप जो भी डिवाइस यूज करो उसके अबाउट फोन में आ जाना, उसके वर्जन पे चले जाना, जहाँ पे आपको वर्जन दिखाई देगा उस पर टैप कर देना, आपका डेवलपर सेटिंग ऑन हो जाएगा। मे बी आपसे पासवर्ड भी पूछेगा लॉक स्क्रीन का, तो पासवर्ड डाल देना, आपका डेवलपर सेटिंग लिखा हुआ आ जाएगा कि ऑन हो गया। अब आप सिंपली डेवलपर सेटिंग को सर्च कर सकते हो यहाँ पे सर्च बार पे, ठीक है, या फिर आपको पता है कहाँ दिखता है तो वहाँ पे आप जा सकते हो। तो जैसा कि हमारा डेवलपर सेटिंग किधर गया तो आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा, ये रहा, ठीक है। यहाँ पे हम इसे ओपन कर लेंगे। ओपन करने के बाद यहाँ पे दिखाई देगा आपको एक यूएसबी डिबगिंग, इसे ऑन कर लेना है। ये सिर्फ और सिर्फ Pc वाला जो डिवाइस है ना उसके अंदर ऑन करना है, बाकी आप दूसरे डिवाइस में ऑन करो नहीं करो फर्क नहीं पड़ता। अब क्या करना है आपको, जिसके अंदर है जो के अंदर आपको रोम फ्लैश करना है उसके सपोर्टेड रिकवरी रोम कोई भी रिक्वायर्ड फाइल हो जैसे कि एफ डब्ल्यू या निक वगैरह, उन सभी को डाउनलोड करके इस फ़ोन के अंदर रख लेना है जिसमें आप Pc के रूप में यूज करने वाला हो। जैसे कि इस डिवाइस में मुझे फ्लैश करना है तो मैंने यहाँ पे सपोर्टेड है जो फाइलें रख ली है डाउनलोड करके, जो कि मैं आपको दिखा देता हूँ, जो कि आप यहाँ पे देख पाओगे। तो ये है हमारा रोम, ये है उसका एफ डब्ल्यू और ये है रिकवरी। तो जो भी आपका रिक्वायर्ड फाइल रहेगा वो सबको डाउनलोड करके इस Pc वाले फ़ोन के अंदर रख लेना। और जो भी फाइल आप डाउनलोड करके रीनेम करते हो तो ध्यान रखना कि रीनेम के बीच में कोई भी गैप नहीं होना चाहिए, अगर गैप होगा तो दिक्कत करेगा। जैसे कि इनके बीच में गैप नहीं है, कहीं पे भी स्पेस नहीं है, इनके बीच में भी कोई स्पेस नहीं होना चाहिए, ये चीज़ ध्यान में रखना। अब सिंपल आपका जो भी फ़ोन है जिसको आप रोम फ्लैश करना चाहते हो उसे स्विच ऑफ कर लेना है। तो मैं यहाँ पे कर देता हूँ स्विच ऑफ।
स्विच ऑफ हो जाने के बाद power button and volume down को हम लॉन्ग प्रेस करेंगे, जिससे आपका फोन क्या आपका फोन फास्टबूट मोड में शो करेगा। जैसे ही शो करेगा आपको एक डेटा केबल की जरूरत पड़ेगी। मैं हमेशा यूज करता हूँ type C to type C वाला केबल, जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे हो। मैं रिकमेंडेड नहीं करता कि इस टाइप के केबल यूज करो जिसमें आपको ओटीजी कनेक्ट करना पड़े, क्योंकि सम टाइम ये बीच में ज्वाइंट होने की वजह से डिस्कनेक्ट हो जाता है। तो फ्लैशिंग के टाइम पे ये डिस्कनेक्ट होगा तो दिक्कत आएगा, बट आप चाहो तो ट्राई कर सकते हो, आपकी मर्जी है। अदरवाइज आपके पास पीसी नहीं और हमेशा यही मेथड फॉलो करने वाले हो तो एक केबल बाई कर लोगे तो बेटर रहेगा, type C to type C. तो मैं इसी का यूज करूंगा। ओके, क्या करना है, आपको प्ले स्टोर पे आना है, एक एप्लीकेशन को आपको डाउनलोड करना है जो कि आपका यहाँ पे बग जेगर होगा। अगर आपको पता है तो इसके अलावा कोई डिफरेंट भी फाइल यूज कर सकते हो जो कि ये काम करके देगा, बट मैं सबसे इजी वे तरीका बताने वाला हूँ ताकि आपको कोई दिक्कत ना आए। इस तरीके से आपको परमिशन वगैरह दे देनी है। यहाँ पे आना है, आपको जो कुछ सेटिंग्स वगैरह देखने को मिलेंगे, इस पर क्लिक करने के बाद पहले कौन सा ये रहा फ्लैश, इस पर क्लिक करेंगे, यहाँ पे अंडरस्टैंड कर देंगे, इस पर क्लिक करेंगे, यहाँ से आप जो इसके स्टोरेज को परमिशन को अलाउ कर दोगे। एक बार और यहाँ पे चेक कर लेंगे कि हमारा जो स्टोरेज परमिशन है वो मिला हुआ है या नहीं। ये इसके रिसेंट पे हम आ जाएंगे और इसको जो चेक कर लेंगे कि यहाँ पे परमिशन अवेलेबल हुआ या फिर नहीं। तो इस तरीके से आप इसे परमिशन है जो दे देना अपना इंटरनल वगैरह का, उसके बाद इसे ओपन कर लेना। अब आपको जो केबल को कनेक्ट करना है तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, इस बग जेगर में कनेक्ट करेंगे, फिर हम अपने फ़ोन को यहाँ पे कनेक्ट करेंगे। देख सकते हो कनेक्ट करते हैं यहाँ पे इस तरीके से अलाउ पॉपअप आ जाएगा। अगर ये नहीं आ रहा है तो केबल का इशू है, ये आना जरूरी है। तो इस तरीके से आप यहाँ पे परमिशन दे देना, अगर नहीं आता तो दिक्कत है। यहाँ पे देखो डिवाइस का कोड नेम शो कर दिया, यानी हमारा डिवाइस कनेक्ट हो गया, यहाँ पे शो होने लग गया है। अब सिंपल इस फ्लैश पे आएंगे, इस पे ओपन करेंगे, आपको ऐड वगैरह देखने को मिलेगा, तो थोड़ा सा वेट करके इसे स्किप कर लेंगे। इस तरीके से यहाँ पे अंडरस्टैंड पे क्लिक कर देंगे। अब यहाँ पे हमारा डिवाइस ऑलरेडी कनेक्टेड है, तो पहला कमांड होता है चेक करने वाला फास्टबूट डिवाइस है, वो हम यहाँ पे रन नहीं करने वाले हैं क्योंकि ऑलरेडी शो कर दिया है। तो डायरेक्ट हम यहाँ पे रिकवरी को फ्लैश करेंगे, तो उसका कमांड डालेंगे। आपके पास कोई अदर डिवाइस है तो उसका जो सपोर्टेड फ्लैशिंग का जो कमांड होगा वो टाइप कर लेना। मेरे जो डिवाइस है मैं उसका कमांड यहाँ पे यूज करने वाला हूँ। तो ये जो कमांड है फास्टबूट flash recovery, जो कि हमारे इस पोको के एफ सिक्स डिवाइस के लिए एक स्पेस डालेंगे। यहाँ पे जो पिन का आइकन है इस पर क्लिक कर देंगे, ये आपको लेके जाएगा इंटरनल पे। अब सिंपल यहाँ पे आपको अपनी फाइल को ब्राउज करना है जो कि हमारा रिकवरी फाइल है, ठीक है। इस पर क्लिक कर देंगे, ये सिलेक्ट हो चुका है। अब इस पर क्लिक करेंगे, आप देखो यहाँ पे सेंडिंग आ रहा है, कोई भी एरर नहीं आ रहा। अगर कोई एरर आता है तो आपको सारा प्रोसेस एक बार क्रॉस चेक करना है ताकि आप देख पाओ कहीं पे कुछ गलत तो नहीं ना हो रहा। तो यहाँ पे देखो सब कुछ फिनिश हो गया, कोई भी एरर नहीं आया। अब इस फोन को हम रिबूट करेंगे रिकवरी के अंदर, तो टाइप करेंगे कमांड। तो इसका जो कमांड है fast boot reboot recovery, enter पे क्लिक करेंगे, ये हमारा फोन है जो रिकवरी में ऑन होगा। यहाँ पे इस तरीके से पॉपअप वगैरह आ रहा है, हम अलाउ करते जाएंगे, कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पे देख सकते हो रिकवरी हमारा आ चुका है, ठीक है। अब सिंपल क्या करना है, पहला स्टेप होता है हमारे यहाँ पे फैक्ट्री, इस तरीके से कर देंगे। अगर आपका टच काम नहीं कर रहा है तो आप वॉल्यूम का अप एंड डाउन यूज करते हुए इस तरीके से कर सकते हो। पावर बटन ओके काम करेगा, वॉल्यूम अप एंड डाउन ऊपर नीचे ले जाने का काम करेगा। तो एक बार फॉर्मेट करने के बाद एडवांस पे आ जाएंगे और यहाँ पे आपको मिलेगा रिबूट टू रिकवरी, इस पे क्लिक कर देंगे। ओपन हो जाने के बाद अब सिंपल आपको यहाँ पे आना है इंस्टॉल के ऊपर, ADB Sideload के ऊपर। यहाँ पे आपका दिखाई देगा, यहाँ पे आपका नंबर डिटेक्ट नहीं हो रहा तो कोई बात नहीं, इसे इग्नोर करेंगे। हम सीधे आएंगे नीचे की ओर, जो कि आपको देखने को मिलता है साइड लोडिंग। यहाँ पे लिखा हुआ है पिक फाइल एंड परफॉर्म, तो सिंपल इस पर क्लिक कर देंगे। ये आपको लेकर चला जाएगा कहाँ पे, तो इंटरनल के स्टोरेज के ऊपर। तो इस तरीके से करेंगे आपका इंटरनल खुलेगा और जो फाइल है उसे हम यहाँ पे आप देख सकते हो कि हमारा फ्लैशिंग चालू हो रहा है। यहाँ पे जीरो परसेंट है, यहाँ पे फ्लैश स्टार्ट हो चुका है। अगर आपको कोई भी एरर वगैरह आता है इस फ्लैशिंग के दौरान तो एक बार रिबूट टू रिकवरी कर लेना और दोबारा इस प्रोसेस को फॉलो करना, आपका फ्लैश होना चालू हो जाएगा। तो देख सकते हो zero percent, one percent, two percent. तो यहाँ पे थोड़ा सा टाइम लगेगा, मे बी पाँच मिनट दस मिनट जितना भी टाइम लगे, आपको बस वेट करना है और केबल के साथ छेड़छाड़ नहीं करना। इसलिए मैंने कहा था ये type C to type C cable रखोगे तो हिलेगा नहीं जल्दी, और अगर बीच में ज्वाइंट रहेगा तो थोड़े से भी चीज़ों होने के बाद हिल सकता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि भाई कंप्लीट हो गया है, 47% के बाद हमेशा कंप्लीट होता है। यहाँ पे एक ऑप्शन आ गया है कि रिबूट करना है या नहीं, तो ये चीज़ आप कर लेना, जिसके वजह से अगर आप अपने फ़ोन के अंदर कोई डिफरेंट रिकवरी यूज कर रहे हो, रोम डिफरेंट फ्लैश कर रहे हो ना, तो जैसे रिबूट टू रिकवरी करोगे आपके फ़ोन का रिकवरी रिप्लेस हो जाएगा। तो टेंशन मत लेना, होने देना, ये साइड लोड का ही रिकवरी आपके फ़ोन के अंदर आएगा, तो कंफ्यूज मत होना। यहाँ पे देख सकते हो डन हो गया, फेल वन लिखा हुआ आया है क्योंकि यहाँ पे रिबूट हुआ है और डिस्कनेक्ट हुआ है, तो रिकवरी हमारा चेंज नहीं हुआ, कोई बात नहीं, अच्छी बात है। रोम हमारा फ्लैश हो चुका है, जो कि आप देख सकते हो कुछ इस तरीके से फ्लैशिंग हुआ है कंप्लीट। अब अगर आपको एक्स्ट्रा फाइलें फ्लैश करनी है, जैसे कि निक गैप्स या फिर आपको जो एफ डब्ल्यू वगैरह फ्लैश करना है, तो सेम वही प्रोसेस होगा। आई होप कि आपको समझ में आ गया है कि Without Pc के आप ADB Sideload की मेथड का यूज करते हुए कैसे रोम को फ्लैश कर सकते हो, किसी और फ़ोन का हेल्प लेना है बस, और कुछ नहीं करना। और एक और मैंने वीडियो दिया था इसी टाइप का, जिसमें मैंने आपको बताया था कि अगर आपके फ़ोन का TWRP वगैरह है लेकिन आपके पास Pc नहीं है, तो किसी और फ़ोन का यूज करते हुए अपने फ़ोन में TWRP और ऑरेंज फॉक्स डाल के उसकी हेल्प से आप रोम वगैरह फ्लैश कर सकते हो। तो उस वीडियो के बारे में आपको जानना है तो उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आई होप कि ये जो डिटेल मैंने आपको दिया है आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा और आगे से कोई दिक्कत नहीं आएगा रोम फ्लैश करने से रिलेटेड, अगर आपका पास Pc वगैरह नहीं है तो। यहाँ पे मैंने क्या किया, नॉर्मल सा फॉर्मेट कर दिया और यहाँ पे रिबूट कर दूंगा। तो बस आज के लिए इतना ही सा था, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। और जो सेकंड वीडियो मैंने बताया अभी ना, उसे चेक कर लेना, मे बी इन फ्यूचर आपके काम आ सकता है। Okay, so thanks for watching, bye. यहाँ पे देख सकते हो बूट लोगो भी आ गया जो कि मैंने रोम को फ्लैश किया था। तो इस तरीके से आप काम अपना निकाल सकते हो। और प्लीज़ शेयर सब्सक्राइब करके ही जाना।